विभूतिपुर में नागपंचमी त्योहार को लेकर हजारो सापो को खिलोना की भाती खेलते लोग समस्तिपुर से जकी एहमद की रिपोर्ट समस्तीपुर जिले के विभूतिपुर थानाक्षेत्र के नरहन बजार स्थित्मा भग्वती मंदिर में धूम धाम से नाकपंचमी का त्योहार मनाया गया नरहन बजार से हजारों सापों का जुलूस हर साल की भाती इस साल भी बड़े हर्शो उल्लास के साथ हजारों हजार सापों के साथ पुजारी के साथ भक्तों के रहला निकला और बजार होते हुए नदी में जाकर पुजारी ने सनान किया और नदी के अंदर से भी दरजनों सापों को निकाल कर देखने वालों के दाख तले अंबुली काटने पर मजबूर कर दिया खाली हाथ पुजारी सनान करने जाते है और हर एक डूपकी में एक साप अपने साथ निकलते जाते है हर पुजारी ये कर्टब दिखाते पाए गए इस दोरान भगत और और उनके लोगों ने तरह तरह के सापों का कर्टब दिखाया ऐसी मान्यता है कि इस पूजा को करने से धन धान्य की प्राप्ति होती है और सर्पदंश का डर भी दूर होता है पंचान के अनुसार सावन माह की शुक्ल पक्ष के पंचमी को नाग पंचमी के रूप में मनाया जाता है समस्तिपूर जिले के विभूतिपूर थानाक्षेत्र के नरहन में सेकडो वर्षों से इस पूजा को करते आ रहे है इस पूजा के करने से लोगों की मान्यता है कि गावों में भीशन संकत आपदा से इश्वर रक्षा करते है है भी जग् smells भी जब व अ मैं मैंने से लोगों मैं बemedन है झालों में है न भीशन संकता है को अ श न भीशन condemों हो जात को प्रहों में है सित्वाय जोगा नप उन्या को शालों − याणि दो árकार हikit लग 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 लगाना